Hello everyone, yes this is Sovind sir और आप सभी का इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। बच्चे, मैं बात करने वाला हूं आज chemistry के Paper Pattern के बारे में। Paper Pattern एक ऐसी चीज़ होती है जिसे जानकर आप पहले से ही बोर्ड के एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं और इस Paper Pattern में कुछ खास चीज़ें मैं बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप अच्छे मार्क्स भी स्कोर कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। इस समय जो आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है ये है weightage as per type of questions, मतलब जो इस समय क्वेश्चंस आपके सामने होंगे वो किस तरह का क्वेश्चन होगा और उस तरह के क्वेश्चन पे कितने मार्क्स होंगे, किस तरह के क्वेश्चन आएंगे और उसके लिए कितने मार्क्स अलॉट किया गया है बोर्ड एग्जाम की तरफ से, यहाँ पे सब मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा एमसीक्यू। आप देख रहे होंगे इस समय आपके स्क्रीन के ऊपर कि जो एमसीक्यू है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो होते हैं, वो क्वेश्चन नंबर 1 होगा और उसमें टोटल 10 क्वेश्चन होंगे और उस 10 क्वेश्चन में आपको कोई भी ऑप्शन नहीं होगा, पूरे के पूरे 10 क्वेश्चन कंपलसरी होंगे और जिसका वेटेज होगा हर क्वेश्चन का 1 मार्क और उस हिसाब से आपको 10 मार्क का ये क्वेश्चन नंबर 1 होगा जो कि एमसीक्यू होगा। मैं आगे बात करने वाला हूँ कि इसमें न्यूमेरिकल्स कितने होंगे, थियरी कितने होंगे और ऑप्शन है कि नहीं है, ये सारी चीज़ें मैं नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करने वाला हूँ। फिलहाल मेरा एम है आपको पहले type of questions, number of questions और कितने मार्क्स अलॉट किए गए हैं उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए, ये मैं डिस्कस करूँ। चलो, जैसे आप एमसीक्यू खत्म करेंगे क्वेश्चन नंबर 1 में, उसके बाद आता है VSA, that is called as very short answer. ये क्वेश्चन नंबर 2 होगा, इस बात का ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर जो 2 होगा उसमें आपको 8 क्वेश्चन मिलेंगे, उसमें आपको 8 क्वेश्चन मिलेंगे, मतलब क्वेश्चन नंबर 2 में 1 टू 8 क्वेश्चन होगा और ये भी हर क्वेश्चन जो है आपको 1 मार्क देगा पूरा, मतलब इसमें आपको पूरे के पूरे 8 मार्क मिलेंगे। ये दो कंटेंट ऐसे होते हैं जो बहुत सारे अच्छे मार्क्स लाने के बोलते हैं ना एक सोर्स है। याद रखना, अगर ये 18 मार्क आपके पूरे कंट्रोल में होंगे तो फिर आप आसानी से 90 प्लस लाने के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि नीचे जितने भी क्वेश्चन हैं उनमें ऑप्शन मिलता है, लेकिन ये स्टार्टिंग के एमसीक्यू और वीएसए में कोई ऑप्शन नहीं होता है। MCQ multiple choice, multiple choice question और वेरी शॉर्ट आंसर में कोई ऑप्शन नहीं होता है, इसीलिए इसमें 18 और आउट ऑफ 18 लाना थोड़ा सा डिफिकल्ट टास्क होता है। और ये छोटे आंसर हैं इसलिए इनको हैंडल करना भी ईजी होगा। आप छोटे आंसर आसानी से लर्न कर सकते हो, आसानी से समझ सकते हो। बात करेंगे नेक्स्ट कंटेंट की जो है शॉर्ट आंसर 1। शॉर्ट आंसर 1 जो होगा आपको वो क्वेश्चन नंबर 3 से लेकर क्वेश्चन नंबर 14 तक दिखाई देगा और इसमें टोटल 12 क्वेश्चन होंगे। वो 12 क्वेश्चन जो होगा उसमें हर क्वेश्चन का वेटेज 2 मार्क होगा और उस हिसाब से आपको लगभग 24 मार्क जो है टोटल यहाँ पे मिलेंगे क्वेश्चन नंबर 3 से क्वेश्चन नंबर 14 के बीच में। ये है आपका टाइप ऑफ क्वेश्चन में शॉर्ट आंसर 1 जो आपको 24 मार्क देगा। ये भी अपने आप में एक अच्छा कंटेंट है क्योंकि 2 मार्क के आंसर का जो, अ, दो मार्क के जो क्वेश्चन होते हैं उसका जो आंसर होगा बहुत बड़ा नहीं होगा, तीन से चार लाइन या फिर कोई छोटा डायग्राम, कोई छोटा सा न्यूमेरिकल, कोई छोटा सा डेरिवेशन, इस तरह के कंटेंट हो सकते हैं, या कोई एक स्टेप वाला कोई रिएक्शन होगा, इस तरह के कंटेंट हो सकते हैं chemistry में। इसीलिए शॉर्ट आंसर वन जो है आपको कहीं ना कहीं आपको अच्छे मार्क्स लाने में हेल्प करेगा। बात करेंगे शॉर्ट आंसर टू, ये जो होता है पंद्रह से छब्बीस question, question number fifteen to question number twenty six, इसमें भी बारह क्वेश्चन होंगे और इसके अंदर आपको हर क्वेश्चन तीन मार्क देगा। मतलब ये शॉर्ट आंसर टू भले ही है, लेकिन इसका जो आंसर होगा वो शॉर्ट आंसर वन वाले से बड़ा होगा। इसमें कंबाइंड न्यूमेरिकल्स आ सकते हैं जहाँ पे आपको दो तीन फॉर्मूले का यूज़ करना हो, या दो तीन मल्टीपल स्टेप्स वाले रिएक्शन आ सकते हैं, या कोई ऐसी डेरिवेशन आ सकती है जिसमें आपको थोड़े से चीज़ों को ज़रा एलेबरेट करना हो, ज़रा एक्सप्लेनेशन ज़रा ज़्यादा हो, इस तरह के क्वेश्चन इसके अंदर आ सकते हैं। मतलब जो बड़े आंसर आप लर्न करते हो वो इस कैटेगरी में आ सकते हैं जिसमें हर क्वेश्चन का वेटेज तीन मार्क होगा और इस तरह से आपको टोटल छत्तीस मार्क मिलेंगे। बात करेंगे लॉन्ग आंसर। लॉन्ग आंसर जो होता है वो आपको टोटल पाँच मिलते हैं, सत्ताईस से लेकर इकतीस तक ये आपको पाँच क्वेश्चन मिलेंगे। इस पाँच क्वेश्चन का जो वेटेज होगा कंबाइंड वो ट्वेंटी मार्क होगा, क्योंकि एक क्वेश्चन का वेटेज जो है वो चार मार्क होता है। और इस तरह से टोटल अगर आप ऐड करते हैं तो आपको 98 मार्क का टोटल पेपर बन जाता है आपके लिए। अच्छी बात यह है कि ये विथ ऑप्शन है 98 मार्क। इस 98 में से आपको सिर्फ और सिर्फ 70 मार्क ही स्कोर करने होते हैं, ये आपको पता है, क्योंकि हमारे लिए जो पेपर होता है वो सिर्फ 70 मार्क का होता है। तो हमारे पास बहुत अच्छा खासा ऑप्शन मिल जाता है, अप्रॉक्सीमेटली 28 मार्क का एक मार्जिन मिल जाता है हमें अपने लिए क्वेश्चन सेलेक्ट करने का, या फिर बोल सकते हो कि कहीं ना कहीं आ, कौन से क्वेश्चन को मैं अटेम्प्ट करूँ, कौन से क्वेश्चन को मैं छोड़ दूँ, इस तरह के ऑप्शन हमें मिलते हैं। ये सारे कंटेंट मैं आगे डिस्कस करने वाला हूँ नेक्स्ट स्लाइड में, तो चलो बढ़ते हैं आगे। आपके सामने इस समय पूरा का पूरा Paper Pattern मैंने उठा के रख दिया है, जिसमें आपको जो पूरा पेपर होगा वो चार सेक्शन में डिवाइड होता है। हर सेक्शन में अपना एक उसका इंपॉर्टेंस होता है। कहीं पे आपको ऑप्शंस मिलेंगे, कहीं पे आपको ऑप्शंस नहीं मिलेंगे, कहीं पे कुछ न्यूमेरिकल्स के फिक्स्ड क्वांटिटी होगी जहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि इस पर्टिकुलर सेक्शन में इतने न्यूमेरिकल्स आते हैं, उसके हिसाब से आप प्लानिंग कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। चलो शुरू करते हैं पहले सेक्शन ए में। सेक्शन ए जो आपको दिखाई दे रहा है इस समय, जो सेक्शन ए है, मैं आपको बता दूं कि सेक्शन ए जो होता है वो एमसीक्यू वाला सेक्शन है और शॉर्ट आंसर वाला सेक्शन है। ये कहीं ना कहीं वेरी शॉर्ट आंसर वाला सेक्शन है, याद रखना। तो सेक्शन ए जो होता है उसमें आपको एमसीक्यू, जिसमें एक से दस तक आपको एमसीक्यू करने होंगे, कोई ऑप्शन नहीं है, पूरे के पूरे दस मार्क आपको मिलेंगे, दस मार्क मिलेंगे। साथ में जो इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मिल रही है वो है कि इस दस मार्क के क्वेश्चन में आपको दो न्यूमेरिकल दिखाई देंगे। तो याद रखना एक एक मार्क के दो न्यूमेरिकल होंगे, मतलब ये न्यूमेरिकल बहुत ही छोटे होंगे, स्ट्रेट फॉरवर्ड न्यूमेरिकल्स होंगे जो फॉर्मूले ओरिएंटेड होंगे एकदम, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा ट्रिकी न्यूमेरिकल्स नहीं आएंगे इसके अंदर, स्ट्रेट फॉरवर्ड न्यूमेरिकल्स होंगे, फॉर्मूले फॉर्मूले ओरिएंटेड होंगे, इस बात का ध्यान रखना। ये दस मार्क लाना ईजी हो सकता है। इसके जो एमसीक्यू के जो क्वेश्चन है मैं आपको सजेस्ट करूंगा, टेक्स्ट बुक के पीछे अगर कोई एमसीक्यू पैटर्न दिया गया है तो आप प्लीज़ पहले उसे सॉल्व कर लीजिए। उसके बाद जो भी टीचर पढ़ा रहा है उसको पढ़ने के बाद पूरी टेक्स्ट बुक एक बार रीड कर लीजिए। और जो छोटे न्यूमेरिकल्स हैं, छोटे न्यूमेरिकल सॉल्व करना हर किसी के लिए पॉसिबल होता है। छोटे न्यूमेरिकल्स का मतलब जो एक ही डायरेक्टली अटेम्प्ट, एक ही अटेम्प्ट में आ जाएंगे या फिर फॉर्मूले ओरिएंटेड रहेंगे, आपको बहुत ज़्यादा कन्वर्जन नहीं रहेगा, बहुत सारे सब्सटीट्यूशन नहीं रहेंगे। ऐसे न्यूमेरिकल्स के ऊपर आप फोकस करो ताकि आपका जो दो मार्क का न्यूमेरिकल यहाँ पे है वो पूरा का पूरा सिक्योर हो जाए। दूसरी बात, क्वेश्चन नंबर टू में आप देखेंगे जहाँ पे आंसर द फॉलोइंग लिखा हुआ है, जो कि वेरी शॉर्ट आंसर है। इसके अंदर भी आठ मार्क क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि एक सेंटेंस वाले या दो सेंटेंस वाले आंसर होंगे, और इसमें भी एक न्यूमेरिकल होगा। ये न्यूमेरिकल का पैटर्न भी बिल्कुल एमसीक्यू वाले जैसा ही होगा, फॉर्मूला ओरिएंटेड, क्योंकि इसके वेटेज सिर्फ एक मार्क होंगे। मतलब अगर आप छोटे न्यूमेरिकल कर लेते हो तो कहीं ना कहीं आपको एक मार्क वाले में आपको तीन मार्क जो है कि न्यूमेरिकल के मिल जाएंगे। तो ये आपके लिए एक बेनिफिट है, ये आपके लिए बेनिफिट है न्यूमेरिकल छोटे करने के। मैं कॉम्प्लिकेटेड न्यूमेरिकल की बात नहीं कर रहा हूँ जो आपके कंट्रोल में नहीं होते हैं, मैं बात कर रहा हूँ एकदम फॉर्मूले ओरिएंटेड फॉर्म न्यूमेरिकल्स की। तो इस तरह से आपको सेक्शन ए में अठारह मार्क जो है मिल जाएंगे। सेक्शन ए में जो सबसे बुरी बात है, जो जो लोगों को पसंद नहीं है, वो यही है कि सेक्शन ए जो है पूरा कंपलसरी है, मतलब इसमें ज़रा भी ऑप्शन नहीं है, एक क्वेश्चन का भी ऑप्शन नहीं है। मतलब अगर आपने एक भी गलती की तो आपके सीधे एक मार्क कटेंगे, जबकि बाकी सेक्शन में ऑप्शन है, आप सोच समझ के सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे ऑप्शन नहीं है। तो जो बच्चे नाइन्टी के लिए देख रहे हैं उनका सबसे पहला टारगेट सेक्शन ए में आउट ऑफ आउट लाना, मतलब एटीन आउट ऑफ एटीन लाना ही टारगेट होना चाहिए पहले, क्योंकि जब तक आप ये अचीव नहीं कर सकते हैं तब तक आपको नाइन्टी मिलना बहुत मुश्किल है। बाकी सेक्शन में अगर आपने थोड़ी गलती भी कर दी तो वहाँ पे गुंजाइश है सुधारने की, यहाँ पे गलती की तो गुंजाइश बिल्कुल नहीं है, इस बात का ध्यान रखना। चलो बढ़ते हैं सेक्शन बी की तरफ। सेक्शन बी जो होता है उसमें क्वेश्चन नंबर थ्री से लेकर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मतलब टोटल बारह क्वेश्चन होंगे, लेकिन उस बारह में हमें सिर्फ अटेम्प्ट करना है, अटेम्प्ट एनी एट यहाँ पे लिखा हुआ है, मतलब उस बारह में सिर्फ आठ अटेम्प्ट करना है। ये बहुत ही मज़ेदार ऑप्शन आपके पास है, मतलब बारह क्वेश्चन में से सिर्फ आठ क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। और आपको यहाँ पे दिया गया है ये शॉर्ट आंसर वन टाइप है, जिसका एक क्वेश्चन दो मार्क का होगा, और उस आठ क्वेश्चन में सिर्फ दो न्यूमेरिकल्स होंगे। मतलब आप समझ सकते हो बारह में से टोटल बारह क्वेश्चन में से सिर्फ दो न्यूमेरिकल्स होंगे।
बारह क्वेश्चन में से सिर्फ दो न्यूमेरिकल्स होंगे। इसका मतलब ये हुआ कि बारह में से आपको आठ तो अटेम्प्ट करने हैं, तो चार क्वेश्चन तो आपके पास ऐसे ही बच गए। उस चार में से अगर आप वो दो न्यूमेरिकल को छोड़ देते हैं तो भी आपके पास एक्स्ट्रा दो क्वेश्चन बच जाते हैं जिसको आप ऑप्शन में डाल सकते हो। इसका मतलब कि अगर आपने न्यूमेरिकल, जो हाई लेवल के न्यूमेरिकल्स होते हैं जिसमें फॉर्मूले थोड़े ज़्यादा होते हैं, कन्वर्जन थोड़े ज़्यादा होते हैं, अगर ऐसे न्यूमेरिकल के आपने प्रैक्टिस नहीं भी किया तो भी आपका सेक्शन बी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, कोई असर नहीं होने वाला है। आप पूरे सोलह के सोलह मार्क ला सकते हैं अपने रिएक्शन से, अपने थियरी से, अपने डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन से, अपने डेरिवेशन वाले पार्ट से। न्यूमेरिकल नहीं पढ़ने के बाद भी आप सोलह में सोलह पा सकते हैं, क्योंकि बारह क्वेश्चन में से सिर्फ आपको आठ अटेम्प्ट करने हैं और उस आठ जो अटेम्प्ट कर, कर रहा हूँ मैं या जो आप करेंगे, बारह में से ऑलरेडी आपने चार को निगलेक्ट कर दिया है और वो चार में आप दो न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल को निगलेक्ट कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस होगी। मैं स्पेशली ये सोच के चल रहा हूँ कि न्यूमेरिकल से आप डर रहे हैं, न्यूमेरिकल आप नहीं करना चाहते हो, तो इस सिचुएशन से मैं ये चीज़ बता रहा हूँ इस समय। अब बात करेंगे सेक्शन सी की। सेक्शन सी में क्या होता है, ये शॉर्ट आंसर जो है आपका ये टू है, शॉर्ट आंसर टू। इसमें आपको बारह क्वेश्चन यहाँ पर होंगे, पंद्रह से छब्बीस, इसमें बारह क्वेश्चन होंगे। इस बारह क्वेश्चन में आपको वापस से अटेम्प्ट एनी एट होगा, लेकिन इस बार ये एक क्वेश्चन तीन मार्क का होगा और उस हिसाब से आपको ये चौबीस मार्क मिलेंगे। अगेन आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि टू न्यूमेरिकल्स, मतलब ये बिल्कुल सेक्शन बी का कॉपी पेस्ट है, बस मार्क्स थोड़े बढ़ गए हैं। मतलब एक और बम्पर लॉटरी, एक और बम्पर ऑफर मिल चुका है आपको कि अरे यार बारह क्वेश्चन मुझे दिए जा रहे हैं और करना कितना है, सिर्फ आठ। तो बारह में से अगर मुझे आठ करना है तो चार तो मैंने ऐसे ही छोड़ दिए और उस चार में क्यों ना मैं दो न्यूमेरिकल छोड़ दूं, तो इससे मेरा एक्स्ट्रा बर्डन जो है कहीं ना कहीं कम हो जाएगा। तो जो बच्चे, जो बच्चे न्यूमेरिकल से डरते हैं उन्हें भी नाइन्टी नाइन, सॉरी, नाइन्टी लाने का पूरा हक है। जो बच्चे न्यूमेरिकल से डरते हैं उन्हें भी नाइन्टी लाने का पूरा हक है। ऐसा नहीं है कि आप न्यूमेरिकल नहीं कर पाते तो आपको नाइन्टी का हक नहीं है। बच्चे आपके पास भी पूरा चांस है। Paper Pattern इस तरह से बनाया गया है कि जो बच्चे न्यूमेरिकल अच्छा नहीं करते हैं उनके लिए भी फुल मौका मिलना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ न्यूमेरिकल ओरिएंटेड बच्चे ही अच्छा स्कोर करें, ऐसा नहीं है बच्चे। हालांकि न्यूमेरिकल एक अच्छी चीज़ होती है जिसे जेई नीट और एम एच सी टी जो एग्ज़ाम होती है उसमें आप बिना न्यूमेरिकल के बहुत मुश्किल होगा आपको स्कोर करना। ये मैं फ़िलहाल बोर्ड के हिसाब से बता रहा हूँ, इस बात का ध्यान रखना। तो जो बच्चे न्यूमेरिकल में वीक हैं, आप न्यूमेरिकल आप ज़रूर अपने एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए उसको प्रैक्टिस कर करके आप अच्छा बनाइए। लेकिन आपको लग रहा है कि नहीं मुझे एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं देना है, मेरा पूरा का पूरा फोकस सिर्फ बोर्ड पे है और मुझे न्यूमेरिकल में ही प्रॉब्लम होती है, तो आप न्यूमेरिकल को कमजोरी मत समझिए। न्यूमेरिकल को यहाँ पे कमजोरी नहीं समझना है, बल्कि न्यूमेरिकल आपके लिए यहाँ पे प्लस पॉइंट होकर आने वाला है, क्योंकि आप न्यूमेरिकल के बिना भी अच्छे मार्क्स स्कोर करने की तरफ हो। अब बढ़ता हूँ मैं नए सेक्शन की तरफ, जिसका नाम है सेक्शन डी। सेक्शन डी जो होगा इसमें टोटल पाँच क्वेश्चन होंगे, हर क्वेश्चन का वेटेज चार मार्क होगा। उस हिसाब से टोटल आपको यहाँ पे बीस मार्क के क्वेश्चन बनेंगे, लेकिन उसमें से आपको अटेम्प्ट करना है सिर्फ तीन। इसका मतलब four into three will be twelve, तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा टोटल बारह मार्क। और इस बारह मार्क का जो डिस्ट्रीब्यूशन है कुछ इस तरह से होगा कि हर क्वेश्चन चार चार मार्क के होंगे। अब हर क्वेश्चन अगर चार चार मार्क का होता है, इसका मतलब कि जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी एट है, ट्वेंटी नाइन है, थर्टी है, थर्टी वन, ये सब चार चार मार्क के होंगे। पांच क्वेश्चन चार चार मार्क के, लेकिन आपको अटेम्प्ट करना है सिर्फ तीन, तो आपको सिर्फ बारह मार्क मिलेंगे। लेकिन इसकी अच्छी बात यह है कि इस क्वेश्चन के अंदर भी सब क्वेश्चन का क्राइटेरिया होगा, मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ एक क्वेश्चन हो गया और उसे आप नहीं कर पाए तो आपका पूरा का पूरा जो है पेपर ख़राब हो गया, ऐसा नहीं सोच सकते आप। इसमें जैसे एग्जांपल के लिए ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन नंबर है, तो ट्वेंटी सेवन में आपको ए और बी मिलेंगे। ट्वेंटी सेवन ए और बी पूरा कंप्लीट करेंगे तब जाके आपका ट्वेंटी सेवन कंप्लीट होगा, और ए और बी में एक न्यूमेरिकल कंफर्म होगा जो कि दो मार्क का होगा। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में आपको पी क्यू मिल सकता है, जहां पे अगेन आपको पी और क्यू में एक न्यूमेरिकल होगा जो दो मार्क का होगा। मतलब जो आप तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करने वाले हो उसमें दो मार्क का एक न्यूमेरिकल कंफर्म होने वाला है। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे थोड़ी सी चीज़ें डिस्टर्ब होने वाली है। क्यों डिस्टर्ब होने वाली है मैं आपको समझा रहा हूँ, क्योंकि हर क्वेश्चन में आपको तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं और हर क्वेश्चन में आपको one numerical in sub question of two mark, मतलब एक न्यूमेरिकल आपको एक सब क्वेश्चन में मिलेगा ही मिलेगा। मतलब अगर आप तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करने जा रहे हो तो two into three will be six, मतलब कि क्वेश्चन नंबर जो आपका twenty seven to thirty one है, अगर उसमें आप तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो तो उस बारह मार्क में लगभग छः मार्क के सिर्फ न्यूमेरिकल रहेंगे। इस बात का ध्यान देना। यहाँ पे जो है कि आपको थोड़ा संभलना होगा। ये दो मार्क के न्यूमेरिकल होंगे तो बहुत लेंदी न्यूमेरिकल नहीं होंगे, बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं होंगे। ये न्यूमेरिकल पूरी तरह से पूरी तरह से फॉर्मूला ओरिएंटेड हो सकते हैं या फिर एक ज़्यादा स्टेप वाले न्यूमेरिकल हो सकते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा, मैं आपको सजेस्ट करूँगा अगर आप न्यूमेरिकल करने जा रहे हो किसी भी चैप्टर का, जिस चैप्टर का न्यूमेरिकल आप हाथ लगाओगे, याद रखना उस चैप्टर को पूरी तरह से ख़त्म कर देना, चाहे उसके दो मार्क के न्यूमेरिकल आए, चाहे उसके तीन मार्क के आए, चाहे उसके एक मार्क के आए। अगर आप न्यूमेरिकल हाथ नहीं लगाना चाहते हो कि नहीं इसको नहीं करना चाहता हूँ मैं, तो मत करें, चलेगा। क्योंकि जब ये छः मार्क के जो न्यूमेरिकल बच रहे हैं, याद रखना ये जिस चैप्टर से भी न्यूमेरिकल आएंगे, जिस चैप्टर से भी न्यूमेरिकल आएंगे, अगर तीन क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करने जा रहे हो तो ये तो कन्फर्म है कि तीन अलग अलग चैप्टर होंगे, और तीन अलग अलग चैप्टर में अगर वो आपका चैप्टर निकल गया जो आपने प्रैक्टिस किया है, तो वहाँ पे आपके दो मार्क तो कंफर्म हो जाएंगे, वहाँ आपके दो मार्क कंफर्म हो जाएंगे। तो ये जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ, बहुत छोटी छोटी चीज़ें बता रहा हूँ, ये बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है। आप देखेंगे यहाँ पे जो न्यूमेरिकल का वेटेज है यहाँ पे पंद्रह से बारह से पंद्रह मार्क का दिया हुआ है, बारह से पंद्रह मार्क का आपको वेटेज दिया है न्यूमेरिकल का, मतलब हाईएस्ट जो वेटेज है वो पंद्रह मार्क तक आ सकता है। अब आपको मैं एक अच्छी चीज़ बताता हूँ, अगर आपने देखा होगा पीछे का हमारा जो टोटल वेटेज था पेपर का विद ऑप्शन 98 था, 98 में से अगर मैं 15 निकाल देता हूँ तो मेरे पास बचते हैं 83 मार्क, मतलब और अगर मैं 83 में से 70 निकालता हूँ, 70 जो हमारा पेपर होने वाला है, तो बचता है 13 मार्क। मतलब कि 15 मार्क के न्यूमेरिकल को अगर मैं नेग्लेक्ट कर दूँ और उसके बाद भी मुझे 13 मार्क एक्स्ट्रा बच रहे हैं 70 में 70 लाने के लिए। लेकिन पेपर पैटर्न ऐसा डिज़ाइन किया गया है कि आप 70 में 70 तभी लाएंगे जब हर क्वेश्चन को अच्छे से अटेम्प्ट करेंगे, और स्पेशली सेक्शन नंबर डी जिसमें दो दो मार्क के न्यूमेरिकल है, तो यहाँ पे जो गलती होने के चांसेस है 90 लाने में आपको रुकावट सिर्फ सेक्शन नंबर डी हो सकता है, जहाँ पे आपको छः मार्क का छः मार्क का न्यूमेरिकल ऐसा होगा जो आपको करने होंगे। अगर आप छः मार्क के न्यूमेरिकल नहीं भी कर पाते हैं तो भी मैं आपको बता देता हूँ कि आप आराम से 90 क्रॉस कर सकते हैं। कैसे करेंगे मैं दिखाता हूँ आपको। आप ये मान के चलिए कि पहले आपको ये 10 और 8 कंफर्म करने हैं, मतलब आपको 18 मार्क्स, जरा मैं इसको डिलीट कर लेता हूँ थोड़ा सा, थोड़ा सा जरा मैं स्क्रीन को जरा क्लीन कर लेता हूँ ताकि आपको मैं समझा सकूँ। येस, अब जरा देखिए आप 90 कैसे ला सकते हैं विदाउट न्यूमेरिकल्स। तो पहले आपको ये समझना है कि ये हमारे 18 मार्क कंफर्म होने चाहिए जो कि सेक्शन ए में रहेंगे। फिर ये 16 मार्क कंफर्म होने चाहिए, 24 मार्क कंफर्म होने चाहिए। क्यों कंफर्म होने चाहिए, लॉजिक मैं दूंगा आपको, क्योंकि इसमें न्यूमेरिकल आप नेग्लेक्ट कर सकते हैं। अगर आप 90 की एक्सपेक्टेशन कर रहे हो तो आपकी पढ़ाई भी वैसे होनी चाहिए कि आपको अदर देन न्यूमेरिकल जो अदर कंटेंट है वो पूरा स्ट्रांग होना चाहिए। तो मतलब आप जो 16 मार्क है और जो 24 मार्क है इसमें बिल्कुल भी पीछे नहीं हट रहे। अब क्वेश्चन है कि ये 12 मार्क का मैं क्या करूँ, तो मैं आपको बोलता हूँ कि 12 मार्क आपको कुछ नहीं करना है। 12 मार्क में मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि आपने 6 मार्क ही अटेम्प्ट किया है और न्यूमेरिकल को आपने नेग्लेक्ट कर दिया है। अगर इसको मैं ऐड करूँगा तो 70 में ज़रा देखते हैं कितने मार्क्स हमारे हो रहे हैं। तो अगर मैं ऐड करता हूँ तो eight plus six fourteen, fourteen plus four eighteen, eighteen plus six, eighteen plus six होता है हमारा ट्वेंटी फोर, कैरी गया two, two three four five six, हमारे पास आ चुका है इस समय 64 मार्क। 70 में 64 मार्क हमें मिल रहा है इस समय। और मैं आपको बता दूं इसके बाद बचता है chemistry का प्रैक्टिकल। बच्चे अगर फिजिक्स, chemistry, बायो इन तीनों प्रैक्टिकल को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको सबसे ईजी जो प्रैक्टिकल का नेचर नज़र आएगा वो आएगा chemistry का। इसका लॉजिक मैं बताऊंगा क्यों ऐसा होता है। chemistry का प्रैक्टिकल ही एक ऐसा प्रैक्टिकल है जहाँ पे हैंडबुक ले जाना अलाउड होती है। ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रहा हूँ। chemistry का प्रैक्टिकल ही एक ऐसा प्रैक्टिकल होता है जहाँ पे हैंडबुक ले जाना अलाउड होता है। अब आप समझ जाओ कि अगर आपकी रीडिंग निकल जाती है तो भी बहुत से लोग को समझ में नहीं आता कि सर हम लिखें कैसे, क्योंकि हमारे पास आइडिया नहीं होता कि टेबल कैसे बनाना है, टेबल में क्या लिखना है, कौन सी रीडिंग कहाँ आएगी।
लेकिन अगर हैंडबुक होता है तो चीज़ें कितनी आसान लगने लगती हैं। ऐसा लगता है कि सब कुछ हमारे पास है। अगर कुछ नहीं भी परफॉर्म कर रहे हो तो भी आपको एक आइडिया हो जाता है कि हमें पहले टेबल तो बना लूँ मैं, फिर बाद में धीरे धीरे परफॉर्म करके आप लिखने चले जाते हो। तो chemistry में हर बच्चे को अगर आप ध्यान से अच्छे से एक्सपेरिमेंट करते हो तो अप्रॉक्सीमेटली हर बच्चे को 25 के ऊपर मिलते हैं। और अगर आप अच्छे हो, टैलेंटेड हो, आप थियरी में अच्छा कर रहे हो, प्रैक्टिकल में अच्छा कर रहे हो, तो मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि 26, 27 आपके कहीं नहीं गए हैं। तो बच्चे इस तरह से अगर आप ऐड करेंगे तो ये आपको मोर देन 90 आपको देगा। ये मोर देन 90 जो आप देख सकते हो इस समय 91 रिफ्लेक्ट कर रहा है। 27 मैंने एक्सेप्ट किया इसलिए क्योंकि हैंडबुक अलाउड है। अगर हैंडबुक अलाउड है तो आप आराम से 25 के ऊपर ला सकते हैं। जो बच्चा chemistry के प्रैक्टिकल में 25 से नीचे लाता है, मैं मानूंगा कि उसने बहुत बड़ी गलती की है। क्यों गलती की है? क्योंकि chemistry एक ऐसे सब्जेक्ट है जहाँ पे आपको हैंडबुक अलाउड है, आपको एक कॉन्फिडेंस के साथ जाते हैं आप अंदर लैब में। जबकि फिजिक्स और बायो में बच्चे आप सिर्फ पेन पेंसिल इरेजर अपना जो ज्योमेट्री बॉक्स है सिर्फ वही लेकर जाते हो, बाकी आपके पास कुछ नहीं होता है। आप बिल्कुल ब्लैंक होते हो। आपको पूरा रीडिंग निकालना है, पूरा रीडिंग को खुद से फ्रेम करना है टेबल में, कैसे कौन सी टेबल बनानी है, कहाँ लिखना है, ये सारी चीज़ें आपको खुद से करनी होती हैं। जबकि chemistry में ऐसा नहीं होता है। इसीलिए chemistry में 90 लाना is like one of the best things, along with that one of the easiest thing right now. Paper pattern के हिसाब से ये कहीं ना कहीं बहुत अच्छी चीज़ हो गई है और ईजी चीज़ हो गई है। ये स्पेशली मैं उन बच्चों के लिए फोकस कर रहा हूँ जो न्यूमेरिकल से डरते हैं। अब जो बच्चे न्यूमेरिकल में अच्छा करते हैं उनकी मैं ज़रा बात कर लेता हूँ। जो बच्चे न्यूमेरिकल में अच्छा करते हैं, थियरी में मार खाते हैं, बच्चे ऑप्शन इतना अच्छा दिया गया है, 12 में से 8 क्वेश्चन, 12 में से 8 क्वेश्चन, आप आराम के साथ 4 ऐसे क्वेश्चन छोड़ सकते हो जो पूरी तरह से थियरी ओरिएंटेड होगा, जो पूरी तरह से थियरी ओरिएंटेड है। तो थियरी ओरिएंटेड क्वेश्चन को आप छोड़ सकते हो। डेरिवेशन उठा लीजिए, रिएक्शन उठा लीजिए, न्यूमेरिकल उठा लीजिए, और इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अच्छे स्कोर कर सकते हैं। क्योंकि कोई भी जो बच्चा होता है ना, हमेशा याद रखना, हर बच्चे का माइंड एक जैसा नहीं होता है। किसी को थियरी बहुत अच्छा लगता है, किसी को रिएक्शन बहुत अच्छा लगता है, किसी को न्यूमेरिकल बहुत अच्छा लगता है। तो इसीलिए Paper Pattern कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है कि हर बच्चे को अच्छा स्कोर करने का हक मिलना चाहिए। सिर्फ उन बच्चों को अच्छा स्कोर करने का हक नहीं होना चाहिए जो टैलेंटेड हैं, जो टैलेंटेड है, जिनको सब पसंद है, जो बहुत अच्छा करते हैं, वो तो ऑब्वियस अच्छा करेंगे, वो तो ऑब्वियस अच्छे मार्क्स लाएंगे। लेकिन उन बच्चों का क्या जो मेहनत तो बहुत करते हैं, पढ़ाई तो बहुत करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ उनकी वीकनेस होती है, उस वीकनेस की वजह से वो पीछे रह जाते हैं। जैसे किसी बच्चे को रिएक्शन में इंटरेस्ट नहीं होता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि जिस बच्चे को रिएक्शन में इंटरेस्ट नहीं है उसको chemistry में पास ना होने पाए या फिर अच्छे मार्क्स ना लाने पाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसीलिए इस बार का Paper Pattern मैं कहूँगा आपके लिए वरदान है। वरदान इसलिए है, मैंने आपको पूरा का पूरा स्ट्रक्चर दिखा दिया, मैंने आपको, आपको, आपको पूरा का पूरा बोलते हैं ना ढांचा दिखा दिया कि किस तरह से ये Paper Pattern होगा। चलेगा। तो बच्चे नीचे का जो दो लाइन दिया है नोट में यही चीज़ बता रहा है कि जो न्यूमेरिकल्स होंगे वो 12 से 15 मार्क के होंगे और न्यूमेरिकल जो होगा वो आपको हर सेक्शन में इंक्लूड होकर मिलेगा। आपने देखा सेक्शन ए में भी आपको मिला था 3 मार्क के न्यूमेरिकल, सेक्शन बी में भी आपको 4 मार्क का न्यूमेरिकल, सेक्शन सी में भी आपको 6 मार्क का न्यूमेरिकल था और नीचे भी 6 मार्क के न्यूमेरिकल के आसपास था। ठीक है, मैं ये नहीं कहूँगा 6 मार्क का रहेगा, लेकिन एटलीस्ट आपको 6 मार्क का न्यूमेरिकल हो सकता है। तो आप देखेंगे तो 12 से ऊपर तक का भी न्यूमेरिकल हो सकता है, 12-13 मार्क का, लेकिन न्यूमेरिकल को छोड़ने के बाद भी आप अच्छे मार्क्स कर सकते हो। ये मैंने इस पेपर में आज एनालाइज किया। तो जो बच्चे बिल्कुल आ, कहते हैं ना कि बहुत अपने आप को ऐसे महसूस करते हैं कि मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ, या मेरा chemistry बहुत वीक है, मैं अच्छे मार्क्स नहीं ला पा रहा हूँ, या मुझे अच्छे मार्क्स नहीं मिलेंगे, बच्चे उनके लिए ये आज का वीडियो, आज का जो वीडियो है कहीं ना कहीं ये वरदान साबित होने वाला है। आप इस वीडियो को देखने के बाद अपनी प्लानिंग में चेंजेस करो, अपने प्लस पॉइंट पे वर्क करना स्टार्ट करो। अगर आपको लग रहा है कि आपका रिएक्शन अच्छा है, बच्चे उसको पॉजिटिव एटीट्यूड में लेके जाओ, पॉजिटिव एटीट्यूड में लेके जाओ। रिएक्शन को इतना अच्छा बनाओ कि उसके अगर क्वेश्चन आ जाए आपके अंदर, आपके पास, तो बिल्कुल वो गलत नहीं होने चाहिए। न्यूमेरिकल्स अगर आपका अच्छा है, पॉजिटिव एटीट्यूड में लेके जाओ, उसको इतना स्ट्रॉन्ग बनाओ कि न्यूमेरिकल जो आपके 15 मार्क 18 मार्क का न्यूमेरिकल जो बनने वाला है उस बिल्कुल गलत नहीं होना चाहिए। आपका थियरी अगर बहुत अच्छा है, डेरिवेशन अगर आपको करने में बहुत मज़ा आता है, तो इतना उसको इतना प्रैक्टिस करो, इतना अच्छा उसको बनाओ कि आपको एंड तक वो डेरिवेशन, वो थियरी याद होनी चाहिए। इसी के साथ ये लेक्चर मैं स्टॉप कर रहा हूँ। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना लोगों के साथ में शेयर कीजिए और इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए for more update. Thank you very much.